इसमें स्पर्म लख रखता है, सीमें जो रहता है, उसमें से लिक्विड को हटा दिया एता है और जो किटाणों सीमें के अदर में रहते हैं वो स्पर्म उसको अलग कर दिया एता है और अच्छे स्पर्म को चुन के हम लोग यूट्रस में डाल देता हैं बचेदानी में इसी लिए इसको इंट्रा-इंट्राइन इंसेमिनेशन बोलायता है ये इनफर्ट्रिटी के ट्रीट्मेंट दा एक इंपॉर्टेंट स्टेप होता है नौर्मली इनफर्ट्रिटी के ट्रीट्मेंट में जब हम लोग स्टार्ट करते हैं ट्रीट्मेंट दवा अगरा देते हैं और जाश होती है अब दवा चलती है जब 6 महिना साल बर दवा चलता है और बच्चा नहीं चलता है उसके बाद आई-उ-आई के लिए हम लोग से जो प्रेगनेंसी होने की सम्हावना रखती है वो लगभग पांच नुना से दस नुना बढ़ जाती है तो आई-उ-आई के एक साइकिल में ट्रीट्मेंट से प्रेगनेंसी ठहरने का चांस लगभग 10% की आसपास रगता है जो की अलग अलग मरीजों में जिस कारण से क आई-उ-आच कियाता है जिसमें एक होता है अगल पति पत्नी साथ नहीं रह पारहे हो या पती बाहर रहता हो साथ रही नहीं पाता हो तो उसमें हमें सीमें को फ्रीज करके अपने पास रह सकते है और जिसमें महिने में औरत का ल lucrat एक कोई कारण ने प्रता है कि आखिर यह रहा है जिसको णॉभाहु होड़ में डवाग आ है तो अगर और स्थाइस से उस वुद्लेग गारता है तो थी सुयह जो एक फिर बत मुझी देवलब करता है या जिस वहारमों ने डीक लेक्षण इस तरह के भी लोगों में जब दवा देते हैं लोग अंडा बनने के लिए और अंडे बन जाते हैं तो उसका समुचित उप्योग हुपाय अंडा का इसके लिए लोग आईवाई करते हैं ताकि चांस बढ़ जाया प्रेग्नेंसी का इसके अलाबा पूरुष में प्रधान ब वाश करते हैं तो स्पर्म उससे गाढ़ा हो जाता है लेकिन ये इलाज हर में नहीं अंड़ कर सकते हैं के वर्ड माइड से मॉडरेट डिग्री मतलब अगर बहुत ज्यादा खराबी हो तब आईवाई करना उसके संभव नहीं रहता है उसमें लोग वेट करते हैं दवा द नहीं है उनको कोई दूसरी हॉर्मोनल प्रॉब्लम तो नहीं है हजबन टसीनन आईवाई करने लाइक है कि नहीं यह सब अगर रहता है तो हम लोग जो शुरू करते हैं तो वाइफ को लोग दवा देते हैं पीड शुरू होने के मासिफ चुरू होने के दूसरे दिन से इससे अंडों की संख्या बढ़ाई जाती है जितने जादे एक से रहेंगे उतना ज्यादा ट्रेडनेंसी का चांसेज रहेगा लेकिन बहुत ज्यादा एक इस रहने के बन जाने के इस चीज का भी डर रहता है कि कहीं एक पाल में कीमियाचार बचा नहीं ठेर जाए तो हम लो पेशेंट को दसने दिन बुलाते हैं देखने के लिए अट्रसमन के द्वारा फॉलिकलर मॉनिट्रिंग करते हैं और जब एक का साइज 18 मिली मीटर से जादा हो जाए और बच्चेदानी का लाइनिंग 7 मिली मीटर यह 8 मिली मीटर से जादा हो जाए तब इसका मतलब की एक इंजेक्शन देते हैं HCG उसको बोलते हैं 5000 या 10,000 यूनिट की सुई वो हम लोग शाम में दिलवाते हैं और उसके 36 गंटे के बाद मतलब अगर आज एक जरेडी है आज हम लोगोंना सुई दिया तो परसों सुबर फिर हम लोग पेशेंट्स को उलाते हैं इस दो दिनो के दूरान में जिस दिन इंजेक्शन एक रप्चर करने का एक उटने का जो इंजेक्शन दिया जाता है और दीन के बाद भूलाय लटा है इन दो दिनों में हस्बेंड वाइफ को साथ में रहने से परहेज करना है ताकि सीमें जो हम लोग को मिले दो दिन के बाद आईवाई करने के दिन वो कम नहीं लगे आईवाई के दिन मतलब आज अगर इंजेक्शन पड़ा तो एक दिन छोड़के दूसरे दिन सुपर में फिर बुलाते हैं पिशिंस को और हस्बेंड रहे अपना सीमें देते हैं वो सीमें घर से भी लाके दे सकते हैं लेकिन सीमें यहां पर आदे जूंटे में आजाना चाह करना पड़ता है अगर सीमें ठीक रहता है तो उसको हम लोग सीमें वाश करते हैं जो कि एक मशीन के द्वारा किया जाता है सीमें वाश में हम लोग सीमें के सास्थ एक कल्चर मिडिया मिलाके उसको काफी तेजी से गुमाते हैं जिससे कि उसके सीमें का पानी अलग हो जात और उसके बाद उसमें से अच्छे जो स्पॉंस रहते हैं गतिशीर रहते हैं वे उस पानी में उपर आ जाते हैं तो उसको स्विमप बोलते हैं Swim up technique के दूआ नॉर्मली हम लोग सीमेन वाश करते हैं और इस सीमेन को जो स्विम करके ऊपर आया है अच्छा स्वांग है उसको फिर हम लोग अलग करके यूज करते हैं I.O.I. करने के लिए के लिए फुलिज करते हैं तो इस तरह का मीडिया रहता है जिसमें की स्वर्म को स्विम करते हैं और नीचे से जो अच्छे स्विम करते हैं और उपर आया हूए में से के वर मोग आधा एमेल इतना एक कि आधा एमेल हम लोग सीमेन उपर वाले पोर्शन से निकालता हैं जिसमें की सबसे अच्छे स्पॉंस रहता हैं और इसी को हम लोग यूट्रस के अंदर में नीचे से सर्वीट्स के रास्ते से नीचे से हम लोग बच्चेदानी में डालके इसको पुश कर देते हैं जो आध प्लास्तिक के नली से किया रहता है और किसी तरह की अशुईधा इसे नहीं होती है कभी-कभी बच्चेदानी ऐसा होता है कि अंदर ये प्लास्तिक का सॉफ्ट कैस्टर नहीं जा पाता है तो हम लोग को उसको पकड़ना पड़ता है इंस्ट्रुमेंट से जिसमें की बहु प्लास्तिक करता है उसमें कभी-कभी थोड़ा बहुत नहीं हो सकता है उसके बारे में आपको पहले बता दिया जाएगा बहुत रेर केसे में 100-200 में कभी या उससे भी जादेर में से एक केस में कभी-कभी इमनों को बेहोश करके लिए आई-उ-आई करना हो तो आई-उ- या तो डालता है कि बहुत लोह को लगता है कि आए समन करता है वह नहीं करता है अधे में आँ purely बढ़ता है लुटेस्मे के अंडर सभी इंचर स्पाँ जाता ह। कर सकते हैं किसी भी तरीके के काम कर सकते हैं रेस्ट करने की ज़रुरत आई उइवाई करने के बाद अगर आपको बहुत ज्यादा दधो रगातार बना रहता हो या ब्लीडिंग हो या बुखार लगे इस तरह की कंडिशन में आपको डॉक्टर को ख़बर करना चाहिए और उ पती पत्नी को साथ रहना चाहिए उसमें ऐसा नहीं है कि साथ रहने से आयूइ में कोई खराभी रवा उल्टा उसे कुछ फैदा ही हो सकता है इसे लिए साफ रहना भी मैना नहीं हो आयूइ के बाद नौर्मली आयूइ करने के 14 दिन के बाद पीरिड आने का टाइम रहता है और हम लोग उसके 10 दिन बाद मतलब आयू आई करने के 25 दिन के बाद प्रेशिंट को घुलाते हैं ताकि एड़कर समुन से यूट्रेस में बच्चा ठारा हुआ कि नहीं वही देख जाए लेकिन 14 दिन के बाद भी आप 17 ठारा दिन पे भी आप अगर घर पे हैं और पीरेड करते हैं और कभी कभी जुड़ाओं पर चाहिए चाल गर भी एक बार में ठार जाए ऐसा बहुत रेड़ी कभी कभी हो सकता है तो इस चीज़ का एक रिस्त रहता है दूसरा इंफेक्शन होने का रिस्त रहता है लेकिन अगर सीमें इसलिए सीमें को हम लोग वाश करते हैं क कि थोड़ा बहुत इंफेक्शन का खतरा 500 एक हजार में से एक दो पेशिंट को होता है तो अगर आपको कोई भी इंफेक्शन के जो सिम्टम्स होते हैं लक्षन होते हैं जैसे बुखार लगना पेट दर दोना आई-ई-ई-ए कर्थ होने के बाद अगर ऐसा कुछ लगे तो इस तरह के केस में हम लोग अगर हजबेंट बाहर रहने वाले हों और उनका सीमें हम लोग हजबेंट का इस तरह के केस में जिसमें की हजबेंट बाल बाल आई-ई-ए के लिए नहीं आ सकते हो और चुटी नहीं हो या जिस दिन सीमें देना हो उस दिन किसी डर के चलते हैं करें ग्याटी का चरते सीमें नहीं रखते हो तो इसमें लोग पहले से भी सीमें को लेकर अगले में नास Pown आगर नहीं भी रहे तो यह रहा है जब आईवग treated make you रखता कैव intermittent and तो निकाल के husband का और उसको फिर वापस उसको गर्म करते हैं और देख लिखेंगे अच्छा स्वाम अगर चलने वाले हैं गतिशी तो हम लोग वाश करके उसे भी आईवाई कर सकते हैं तो सीमें फ्रीजिंग के काम हम लोग साहरा ले ले सकते हैं लोग से नौली आई वाई कितना बार किया जये इसका ऊओए किक्स क्रैटेरिया नहीं है की नियम नहीं बना हुआ है कि इतना ही वार करना है वह मुरीज के उमड कितनी है कितने साल शादी कर रोग ए हुग है हज़में का सीमेन का रिकोट कैसा है और अत्रे घखाश एक नली कि जाज का रिकोट कैसा है उसके अड्व का जिजर्व कैसा है तो यह सबसे हम लोग डिसाइड करते हैं कि कि इतना सॉकिल किया जये कभी-कभी एंड इख दो से कि लिए क्वला आयूई करते हैं और कभी-कभी अगर कोई दिक्कत हो आने जाने में दिक्कत हो या पैसे कि तमीके चलते कोई नहीं आपाए तो बीच में आप लोग साथ भी रहके देख सकते हैं अगर दो साइकल में नॉर्मली आईवाई से बच्छा अगर नहीं ठरता है तो हम लोग का प्रोटोपॉल एक होता है जिसको की लैप्रोस्पोपी बुलता है लेपन डाइट टेस्ट करके ट्यूब की जाज करते हैं ट्यूब की जाज बाखी सब के पेशिंट्स में हम लोग स दुसरा पेंट में ओरत के कोई ऐसा चीज तो नहीं ऐसी कोई बीमारी तो नहीं है जो कि आईवाई को फेल करने में उसका रीजन ही तो इसके लिए जैसे एंडोमेट्रियोसिस होता है और भी पेल्विक इंफेक्शन इंफरमेट्री डिजीज होते हैं तो ये सब बीमारी क अगर इलाज आपका नहीं काम कर रहा हो छे साइकल भी फेल कर जाता हो तब हम लोगों को उसके बाद आईवेफ या इक्सी करने की ज़रूरत होती है हर सैकल के बाद हम लोग इस चीज़ को देखते हैं कि क्यों प्रगेंसी नहीं ठोरा पिछले महिना एक कैसा बना था अगर ऐसा कुछ लगे तो आप डॉक्टर से पूछ सकते हैं कि और इसमें क्या किया जा सकते हैं